इस वीडियो में हम समझेंगे Alternating Current. जैसा कि हम जानते हैं, जब भी किसी वायर या कंडक्टर से इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं तो उस कंडक्टर में करंट क्रिएट होता है। इस करंट की direction इलेक्ट्रॉन्स के अपोजिट direction में होती है। इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करने के लिए हम वायर के एक एंड को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से और दूसरे एंड को नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते हैं। हम देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की ओर फ्लो कर रहे हैं और करंट पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर फ्लो करता है। जब करंट एक ही direction में फ्लो करता है और टाइम के साथ करंट की direction चेंज ना हो तो उसे DC करंट या डायरेक्ट करंट कहते हैं। अब अगर हम वायर के दोनों एंड्स को बैटरी के साथ इंटरचेंज करें तो हम देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स फ्लो की direction रिवर्स हो जाती है, साथ ही करंट की direction भी रिवर्स हो जाती है। इसी प्रोसेस को फिर से रिपीट करें तो फिर से इलेक्ट्रॉन्स और करंट की direction रिवर्स होती है। अब अगर हम इसी प्रोसेस को बहुत कम टाइम में रिपीट करें तो करंट की direction कंटिन्यूसली चेंज होती रहती है। जब करंट की direction कंटिन्यूसली चेंज हो तो उस करंट को Alternating Current कहते हैं। लेकिन बैटरी की मदद से करंट की direction बार-बार चेंज करना पॉसिबल नहीं है, इसीलिए हम Alternating Current जनरेट करने के लिए AC जनरेटर का यूज करते हैं। Alternating Current को समझने के लिए इससे रिलेटेड कुछ बेसिक टर्म समझने होंगे, जैसे फ्रीक्वेंसी, फेज और टाइम पीरियड। अब मान लीजिए कि एक AC जनरेटर है जिससे एक बल्ब को वायर के थ्रू कनेक्ट किया गया है। हम देखते हैं कि वायर में करंट की direction कंटिन्यूसली चेंज हो रही है, जिसके कारण बल्ब की ब्राइटनेस कम और ज्यादा होती रहती है। लेकिन प्रैक्टिकली हम ऐसा होते हुए नहीं देख पाते क्योंकि ये प्रोसेस बहुत हाई स्पीड पे होता है। अब अगर हम वायर में फ्लो होने वाले करंट की वैल्यू को ग्राफ से रिप्रेजेंट करें तो हमें एक वेव का पैटर्न मिलता है।
जब करंट वायर में फ्लो होना स्टार्ट होता है तो करंट की वैल्यू इनिशियली ज़ीरो होती है। ये करंट एक सर्टेन टाइम इंटरवल में अपनी मैक्सिमम वैल्यू तक पहुँचता है। अब जैसे ही करंट की direction चेंज होती है, वैसे ही करंट की वैल्यू डिक्रीज होती है और अगेन ज़ीरो हो जाती है। ये करंट सेम अपोजिट direction में फ्लो करता है और मैक्सिमम वैल्यू तक पहुँचता है। और फिर से करंट की direction चेंज होती है और करंट डिक्रीज होने लगता है और ज़ीरो वैल्यू तक पहुँचता है। यही प्रोसेस बार बार रिपीट होता रहता है। इस प्रोसेस में करंट की direction कंटिन्यूसली ऑल्टर होती रहती है, यानी चेंज होती रहती है। इसीलिए इसे हम Alternating Current कहते हैं। इस वेव पैटर्न में जो क्रेस्ट और ट्रॉफ है, वो करंट की पीक वैल्यू है, जिसे हम आई नॉट से डिनोट करते हैं। वेव की एक साइकिल कंप्लीट होने में एक सर्टन टाइम लगता है, जिसे हम टाइम पीरियड कहते हैं और इसे हम टी से डिनोट करते हैं। ये वेव एक सेकंड में कई साइकिल कंप्लीट करता है और एक सेकंड में जितनी साइकिल कंप्लीट होती है उसे हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं। इस फ्रीक्वेंसी को हम न्यू से डिनोट करते हैं। Alternating Current को हम कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिसमें आई किसी भी पर्टिकुलर टाइम पे करंट की वैल्यू है और आई not current की पीक वैल्यू है। इस इक्वेशन में ओमेगा एंगुलर फ्रीक्वेंसी है, जिसकी वैल्यू 2 पाई बाई टी होती है। इस इक्वेशन में टी टाइम पीरियड है, जिसमें एक साइकिल कंप्लीट होती है। Alternating Current को हम साइन और कॉस की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Thanks for watching. अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर और लाइक करें। तो मिलते हैं।